नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
झारखंड चुनाव में प्रियंका गांधी ने साधा मोदी सरकार पर निशाना, कहा कांग्रेस राज में 35 किलो चावल मिलता था, भाजपा दे रही है 5 किलो। जी हां, प्रियंका गांधी वाड्रा ने झारखंड में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि यह विधानसभा चुनाव आपकी मिट्टी और मां का चुनाव है, झारखंड के अस्तित्व का चुनाव है। जनसभा को संबोधित करते हुए प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि सत्य यह है कि भाजपा ने 12 लाख गरीब परिवारों का राशन कार्ड निरस्त किया है। कांग्रेस सरकार के समय 35 किलो चावल मिलता था, आज भाजपा के राज्य में 5 किलो चावल मिल रहा है। प्रियंका गांधी ने कहा कि खोखली चुनौती देने के लिए pm modi यहां मंच पर खड़े हुए हैं। प्रियंका गांधी ने कहा कि मोदी जी देश की हकीकत पर नहीं बोलते, यदि बोलते हैं तो बहाने मारते हैं। जैसे स्कूल में फेल होने पर बच्चा बहाना मारता है, मोदी जी भी वैसे ही बहाना मारते हैं। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज बोले, मुस्लिमों को बना दिया है बलि का बकरा, सभी विफलताओं के लिए बीजेपी ने ढूंढ निकाला है बहाना। जी हां, देश के कई हिस्सों में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जमकर प्रदर्शन हो रहा है। इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मार्कंडेय काटजू ने भी अपनी नाराजगी व्यक्त की है। काटजू ने लिखा कि मुझे यह कहने में खेद है, लेकिन मुझे सच बोलना चाहिए। 200 मिलियन भारतीय मुसलमानों के लिए बुरे दिन आ रहे हैं। पंजाब टुडे नाम की एक साइट पर अपना ओपिनियन लिखते हुए काटजू ने कहा कि भाजपा ने अपनी सभी विफलताओं के लिए यह बहाना ढूंढा है और मुस्लिमों को बलि का बकरा बनाया है। काटजू ने लिखा कि भारतीय अर्थव्यवस्था की हालत बेहद खराब है, जीडीपी लगातार गिर रही है, विनिर्माण सेक्टर में भी गिरावट है, ऑटो सेक्टर में बिक्री में 30 से 40 फीसदी की गिरावट है, रियल एस्टेट भी बुरे दौर से गुजर रहा है और बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। 12 मिलियन युवा हर साल भारतीय नौकरी बाजार में प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन नौकरियों की संख्या में गिरावट आ रही है, लेकिन सरकार उन्हें ये सब करने के बजाय ये कर रहे हैं। uddhav thackeray ने कांग्रेस एनसीपी से गठबंधन पर बीजेपी को नीतीश महबूबा पासवान की दिलाई याद। जी हां, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और शिवसेना सुप्रीमो uddhav thackeray ने भारतीय जनता पार्टी पर करारा हमला बोला है। uddhav thackeray ने राज्यपाल के चर्चा के जवाब में विधानसभा में अपने संबोधन भाषण में बीजेपी पर वीर सावरकर, नागरिकता कानून और गठबंधन राजनीति पर आड़े हाथों लिया। उद्धव ने कहा कि जो कुछ भी हमने किया वो आपसे ही सीखा है। आपने नीतीश कुमार और लालू यादव के बीच गठबंधन को तोड़ा। आपके सहूलियत के मुताबिक आप महबूबा मुफ्ती, नीतीश कुमार और रामविलास पासवान के साथ आए, ठीक है, लेकिन जब हम आए तो ये खराब।
सीएए पर घमासान के बीच अरविंद केजरीवाल बोले, नागरिकता कानून नहीं, देश के युवाओं को नौकरी रोजगार दे narendra modi सरकार। जी हां, दिल्ली में नागरिकता कानून को लेकर प्रदर्शन तेज है। लाल किला से लेकर दिल्ली के कई इलाकों में प्रदर्शनकारी इस कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। प्रदर्शन को देखते हुए करीब 16 मेट्रो स्टेशनों को बंद कर दिया गया है और कुछ इलाकों में एयरटेल और वोडाफोन ने मोबाइल सेवा रोक दी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने narendra modi सरकार से नागरिकता कानून वापस लेने और युवाओं को रोजगार देने की मांग की है। आपको बता दें कि उनसे दिल्ली में हो रहे नागरिकता कानून के खिलाफ हो रहे प्रदर्शनों को लेकर सवाल पूछा गया था। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरोध के बारे में पूछे जाने पर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा कि आज देश में कानून व्यवस्था बिगड़ गई है, आज सभी नागरिकों को डर है। मैं केंद्र सरकार से अपील करता हूं कि इस कानून को लागू न करें और युवाओं को रोजगार दें। मायावती का बड़ा बयान, कहा नागरिकता कानून को वापस लेकर अर्थव्यवस्था पर ध्यान दें। जी हां, पिछले काफी दिनों से देश भर में नागरिकता संशोधन कानून पर हो रहे प्रदर्शन के बीच बसपा सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट कर कहा कि केंद्र सरकार को नागरिकता संशोधन कानून को वापस लेकर देश की बदहाल होती अर्थव्यवस्था को सुधारने पर ध्यान देना चाहिए। रिपोर्ट में मिली जानकारी के अनुसार उन्होंने कहा कि सरकार को बढ़ती बेरोजगारी, रुपए की गिरती कीमत और महंगाई जैसी समस्याओं को दूर करने के प्रयास करने चाहिए, नहीं तो भाजपा का भी हाल आगामी चुनाव में 2014 में कांग्रेस की तरह ही होगा। जानकारी के लिए आपको बता दें कि गुरुवार को देश भर में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं।